नमस्कार प्यारे बच्चों, sansarpur के YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं कक्षा सात की गणित का अभ्यास डी। ठीक है, एक का डी। हमने पिछली क्लास में अभ्यास एक के सी के पूरे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे। आज की क्लास हम अभ्यास एक का डी सॉल्व करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न नंबर एक में क्या लिखा गया है कि इस प्रश्न के प्रत्येक खंड में उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से केवल एक सही है। सही उत्तर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। तो यहाँ पर का नंबर है, उसमें कहा गया कि किसी परिमेय संख्या के समतुल्य परिमेय संख्याएं होती हैं। कहा गया मान लीजिए कोई भी एक परिमेय संख्या मान लेते हैं कि ये एक बटे पाँच आपकी एक परिमेय संख्या है। ठीक है, इस एक बटे पाँच के समतुल्य कितनी परिमेय संख्या हो सकती हैं? तो अगर आप लिखना चाहें तो दो बटे दस, और आगे लिखना चाहें तो कितना हो सकता है तीन बटे पंद्रह। इस तरह आगे ढेरों अनंत संख्या हो सकती हैं। कितनी हो सकती हैं? अनंत, यानी चौथा विकल्प आपका सही है। अब ख नंबर देखिए, कहा गया परिमेय संख्या माइनस सोलह बटे अस्सी का सरलतम रूप क्या है? किसका? माइनस सोलह बटे अस्सी का। तो सोलह एक अन्नम सोलह, सोलह पंचे अस्सी, यानी माइनस का एक बटे पाँच आपका जो मिल रहा होगा वही सही होगा, यानी ऑप्शन तीसरा आपका राइट है। ठीक है, उसके बाद ग नंबर देखिए, कहा गया परिमेय संख्या चालीस बटे माइनस पच्चीस का सरलतम रूप किसका? चालीस बटे माइनस पच्चीस का। तो देखिए पाँच आठे चालीस और पाँच पचा पच्चीस, यानी आएगा आठ बटे माइनस का पाँच। कौन सा मिल रहा है? ये आठ बटे पच्चीस है, यहाँ पर माइनस का आठ बटे पाँच। अब माइनस आप चाहे ऊपर लगाइए चाहे नीचे लगाइए, यानी आपका दूसरा वाला राइट है, आगे हमें जाने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, उसके बाद घ नंबर देखिए, कहा गया दो असमान परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्या होती है। अब मान लीजिए कि आपकी दो परिमेय संख्या एक हो जाती है आपकी एक बटे पाँच, एक असमान मतलब इससे अलग दो बटे, मान लेते हैं दो बटे इससे थोड़ी बड़ी संख्या मानेंगे छः। अब इसके बीच कितनी परिमेय संख्या होती है? अनंत परिमेय संख्या होती है। कितनी होती है? अनंत, यानी ऑप्शन नंबर आपका तीसरा राइट होगा। ठीक है, तो उम्मीद है बच्चों कि आपको पहला जो बहुविकल्पी क्वेश्चन है वो सारे के सारे क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। ठीक है, समझ में आ गए हो तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दो।
क्वेश्चन नंबर दो देखिए बच्चों, इसमें कहा गया कि निम्नांकित कथनों में सत्य और असत्य बताइए। ठीक है, ये आपके सामने क्वेश्चन लिखे हुए हैं, इसमें बताना है कौन सा कथन सही है और कौन गलत है। तो देखिए का नंबर कहा गया कि समान परिमेय संख्याओं के सरलतम रूप समान होते हैं। इसके कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि आपके पास एक परिमेय संख्या दे दी गई, एक नहीं दो परिमेय संख्या, वो भी समान। समान कैसे? मान लीजिए ये आपके पास पाँच बटे दस है, ठीक है, और उसके बाद ये आपके पास दस बटे बीस है। ये परिमेय संख्या जो है ये समान है। अब बताइए अगर इसको सरलतम रूप सॉल्व करें तो क्या ये बराबर आएंगी या नहीं आएंगी, मतलब इसके जो रूप होगा वो समान होगा या नहीं। तो देखिए पाँच इकन्नम पाँच, पाँच दूनी दस, ये तो आया एक बटे दो, दस इकन्नम दस, दस दूनी बीस, एक बटे दो। देखिए दोनों के जो रूप हैं वो समान है, और ये कह भी रहा कि समान परिमेय संख्याओं के सरलतम रूप समान होते हैं, तो इसका मतलब ये क्या है, सत्य है। इसका कथन क्या है, सत्य है। इसे देखिए ख नंबर माइनस सात बटे माइनस ग्यारह धनात्मक परिमेय संख्या है। तो देखिए माइनस सात और बटे में माइनस ग्यारह, माइनस से माइनस कटेगा तो बचेगा सात बटे ग्यारह जो कि धनात्मक है। तो क्वेश्चन भी कह रहा है क्या धनात्मक है, यानी इसका मतलब ये भी क्या है, सत्य है। ठीक है, ये कथन भी क्या है, सत्य है। अब ग नंबर देखिए, ये प्लस का चार और ये बटे माइनस का नौ धनात्मक परिमेय संख्या नहीं, ये गलत है, ये असत्य है। ये क्या है, असत्य है। उसके बाद घ नंबर तीन बटे माइनस ग्यारह और माइनस तीन बटे ग्यारह समान है। हाँ, ये दोनों संख्या सेम है, हम इस माइनस को ऊपर भी लगा, लगा सकते हैं, नीचे भी। ठीक है, ये क्या है, ये सत्य है। उसके बाद चार नंबर देखिए, एक बटे दो, दो बटे चार, तीन बटे छह, एक ही परिमेय संख्याओं के विभिन्न रूप हैं। तो एक बार हम देख लेते हैं, एक बटे दो, उसके बाद दो बटे चार, दो बटे चार और तीन बटे दो है, सॉरी तीन बटे छः है। इसको सरलतम करेंगे, दो इकन्नम दो, दो दूनी चार, तीन इकन्नम तीन, तीन दूनी छः। देखिए एक बटे दो, एक बटे दो, एक बटे दो, यानी कि एक ही परिमेय संख्याओं के विभिन्न रूप हैं। ये क्या है, सत्य है, ये सत्य है। अब यहाँ पर देखिए माइनस एक बटे माइनस तीन, माइनस दो बटे माइनस छः, माइनस तीन बटे माइनस नौ, विभिन्न परिमेय संख्याएं हैं। तो हाँ, ये परिमेय संख्याएं हैं, ये क्या है, सत्य है।
ये सत्य है। अब जय नंबर देखिए, माइनस चार बटे माइनस पाँच और चार बटे पाँच समान परिमेय संख्या है, तो एक बार इसको भी हम देख लेंगे। देखिए अब इसको हम थोड़ा से मिनट देते हैं, ठीक है। तो कौन कौन सी है, माइनस चार बटे माइनस पाँच और एक है चार बटे पाँच। माइनस से माइनस काटेंगे तो चार बटे पाँच ही आएगा, यानी दोनों क्या है, समान है, यानी कि ये वाला कथन भी आपका क्या है, सत्य है। अब छह नंबर देखिए, सभी पूर्णांक परिमेय संख्या होती है। पूर्णांक होते क्या है, पूर्णांक होते हैं कि माइनस अनंत से लेकर प्लस अनंत तक के बीच की जो भी संख्या होती है वो पूर्णांक होते हैं। इसमें माइनस भी आता है, जीरो भी आता है, प्लस भी आता है, प्लस की संख्याएं भी आती हैं, ठीक है। तो कहा गया सभी पूर्णांक परिमेय संख्याएं हैं, तो हाँ ये सत्य है, ये क्या है, सत्य बात है। सभी परिमेय संख्याएं पूर्णांक होती हैं, ये गलत है, ये कथन क्या है, असत्य है। ये कथन असत्य है कि सभी परिमेय संख्याएं पूर्णांक होती हैं, ये गलत है बिल्कुल। जीरो बटे पाँच, जीरो बटे माइनस तीन समान परिमेय संख्या नहीं है, तो एक बार देख लीजिए, ये जीरो अब बटे में अगर कोई भी संख्या होती है तो उसका मान जीरो के बराबर ही होता है। इसका मतलब ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, तो आपस में समान है। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है संख्याएं समान नहीं है, इसका मतलब ये कथन, इसके कहने का मतलब है ये कथन क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा जो ये कह रहा है, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन देखिए, दो समान परिमेय संख्याओं के बीच, दो समान परिमेय संख्याओं के बीच अनंत परिमेय संख्या होती हैं, तो ये भी बिल्कुल सत्य है, ये भी क्या है, सत्य है। उम्मीद है बच्चों कि आपको क्वेश्चन जो दो है वो पूरी तरह समझ में आ गए होंगे। हमने एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास किया, ठीक है। आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए बच्चों, इसमें कहा गया है कि निम्नांकित परिमेय संख्याओं को अवरोही क्रम में लिखिए। अवरोही क्रम का मतलब होता है कि बढ़ घटते हुए क्रम में, बढ़ने से घटते हुए क्रम में, ठीक है। मतलब जैसे सीढ़ी हम लोग चढ़ते हैं नीचे से ऊपर की ओर, लेकिन हमें ऊपर से नीचे की ओर आना है, क्योंकि यहाँ पर कहा गया अवरोही क्रम। पहले हमें बड़ी संख्या लिखनी होती है, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर सबसे छोटी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर परिमेय संख्या यानी अंश बटे हर के रूप में लिखा गया है, तो हमें कैसे पहचानना है कि कौन सी संख्या छोटी है और कौन संख्या बड़ी है, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप हम लोग सीखेंगे। तो सबसे पहले हम का नंबर देखते हैं। का नंबर में हमें करना यह है कि उसके हर क्या होने चाहिए, धनात्मक होने चाहिए। तो देखिए सभी के हर धनात्मक है। अब इन हरों का ले लेना है एलसीएम। एलसीएम कैसे लेते देखिए, ये है हो जाएगा आपका पाँच, ये है आपका सात और नौ और उसके बाद छः।
अब इनका हम एलसीएम लेंगे। पाँच से तो हम केवल पाँच ही काट सकते हैं, ठीक है, बाकी तो और कोई संख्या कटेगी नहीं। अब हम दो से काटेंगे, पहले भी हम दो से काट सकते थे, तो ये हो जाएगा दो तिहाई छः। अब तीन से काटेंगे, सात तीन त्रिक नौ, तीन इकन्नम तीन, फिर तीन से काटेंगे, तीन इकन्नम तीन। अब हम सात से काट देंगे। अब सभी में क्या आ जाएगा, एक एक। अब इसका आपस में गुणा कर दीजिए, पाँच दूनी दस, दस तिहाई तीस, तीस तिहाई नब्बे, कितना जाएगा नब्बे और गुणे सात, तो सात नहीं कितना हो जाएगा तिरसठ, कितना हो जाएगा तिरसठ, यानी छः सौ तीस इसका एलसीएम आएगा। ठीक है, कितना छः सौ तीस। तो हमें करना यह है कि इसके सभी हरों को छः सौ तीस बना देना है। छः सौ तीस कैसे बनाएंगे, देखिए एक एक करके हम लोग बारी बारी देखेंगे। तो दो बटे पाँच ऐसे आपको लिख लेना है, चार बटे सात लिख लीजिएगा, उसके बाद पाँच बटे नौ और हो जाएगा एक बटे छः। हमें बनाना क्या है, इसके हरों को 630 बनाना है। 630 बनाने के लिए हमें ऊपर और नीचे कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई करना होगा। मल्टीप्लाई कितना करेंगे, देखिए पाँच है, यहाँ पर पाँच है, पाँच को छोड़ के बाकी सारी संख्याओं को गुणा करना होगा। कितने गुणा करना है, दो तिहाई छः और छत्तीस अठारह, अठारह गुणे सात, कितना अठारह गुणे सात, इसका गुणा करना है। तो अगर इसका हम गुणा करेंगे, कितना गुणा करना, देखिए सात अठे छप्पन, सात अठे छप्पन के छः हासिल पाँच, सात एकम सात, सात पाँच बारह, यानी एक सौ छब्बीस का गुणा हमें इस पर करना होगा। एक सौ छब्बीस का नीचे भी गुणा करेंगे और एक सौ छब्बीस का ऊपर भी गुणा करेंगे, कितने का, एक सौ छब्बीस का। अब इसमें तो हो गया, अब हमें इसमें भी गुणा करना है। कितने से गुणा करना है, सात को छोड़िए, केवल सात को बाकी संख्या से गुणा कर दीजिए, यानी सात को छोड़ेंगे तो नब्बे से गुणा करना होगा। नब्बे से गुणा ऊपर भी करेंगे, नब्बे से गुणा नीचे भी करेंगे, ठीक है। उसके बाद इसमें भी हमें गुणा करना है, तो नौ को केवल छोड़ दीजिए, इसमें से नौ हटा देंगे, केवल दस बचेगा, दस से सत्तर, सत्तर से गुणा कर देंगे नीचे भी और सत्तर से गुणा कर देंगे ऊपर भी। उसके बाद अब आपका छः बचता है, ठीक है। तो इसको भी हमें क्या बनाना है, हमें बनाना है छः सौ तीस। तो हमें कितने से गुणा करना होगा, देखिए दो तिहाई छः, आप इन केवल दो को छोड़ दीजिए, इसको दो तिहाई छः, बाकी गुणा कर दीजिए।
इसका गुणा करेंगे पाँच तेई पंद्रह, पंद्रह सते एक सौ पाँच, एक सौ पाँच का हम लोग ऊपर गुणा करेंगे और एक सौ पाँच का हम लोग नीचे भी गुणा करेंगे। अब इसे गुणा कीजिए, दो छंग बारह, दो छंग बारह के दो हासिल एक, दो दूनी चार, एक पाँच, दो एक अन्नम दो, और ये हो जाएगा पाँच छः के तीस के जीरो हासिल तीन, पाँच दूनी दस तीन तेरह के तीन हासिल एक, पाँच एक पाँच एक छः। ठीक है, ऐसे गुणा करेंगे ना चाहो को छत्तीस, कितना आ जाएगा तीन सौ साठ। ठीक है, और यहाँ पर सात नहीं तिरसठ, छः सौ तीस, इसका गुणा करेंगे सात पना पैंतीस, और ये हो जाएगा छः सौ तीस, ये हो जाएगा एक सौ पाँच, और ये हो जाएगा छः पंचे तीस के जीरो, ये हो जाएगा तीन, छः का नम छः। अब यहाँ से हमें लिखना है अवरोही क्रम में, अवरोही क्रम। तो सबसे पहले ढूंढना है सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, सभी के हर आपस में बराबर हैं। ठीक है, अब ऊपर अंशों को देखकर आप पहचान सकते हैं कौन सी बड़ी कौन सी छोटी है। तो सबसे बड़ी अब कौन सी दिख रही, 360 दिख रही है, तो लिखेंगे 360 बटे छः सौ तीस। फिर उसके बाद है 350, 350 बटे छः सौ तीस, उसके बाद है फिर दो सौ बावन बटे छः सौ तीस, लास्ट में आपकी आ जाती है एक सौ पाँच बटे छः सौ तीस। तो इसी के अनुसार हम ऊपर वाली संख्याओं को लिखेंगे। तो 630 देखिए, सॉरी 360 दूसरे नंबर की है, दूसरे नंबर की है चार बटे सात, चार बटे सात। फिर है तीसरे नंबर पर वाली पाँच बटे नौ, फिर है पहले नंबर की दो बटे पाँच, इसी प्रकार ये हो जाएगी एक बटे छः। तो ये हो जाएगा आपका आंसर, ये हो गया आपका अवरोही क्रम में। ठीक है, अब इसको हम मेट देते हैं क्योंकि हमें अगला क्वेश्चन भी देखना है। तो ख नंबर देखिए अब, ठीक है, तो यहाँ से हम ख नंबर लगाएंगे। तो ख नंबर के लिए सबसे पहले ये करना है, पहला स्टेप कि उसका जो सभी के जो हर हैं वो धनात्मक होने चाहिए। ठीक है, तो माइनस का चार बटे ग्यारह, माइनस का एक बटे तीन कर देंगे और माइनस का पाँच बटे सात, माइनस का तीन बटे चार। अब इनके हरों के ले लेने एलसीएम, कितना कितना आ जाएगा एलसीएम, ग्यारह, उसके बाद तीन, सात और चार, इनका हम एलसीएम लेंगे। ठीक है, एलसीएम देखिए, अगर इनका हम एलसीएम लेते भी हैं तो कोई भी ऐसी संख्या नहीं है जो अलग अलग मतलब कि एक ही से कटे, सब अलग अलग संख्या से कटेंगे, यानी इनका आपस में हमें गुणा करवाना ही पड़ेगा। तो आपस में गुणा कर लीजिए, ग्यारह तेईस तैंतीस, तैंतीस और गुणे सात गुणे चार, तो सात त्रिक इक्कीस के एक हासिल दो, इक्कीस के एक हासिल दो, और सत्रह इक्कीस, इक्कीस दो हो जाएगा तेईस गुणे चार, चार गुणा करेंगे चार इकन्नम चार, चार तेई बारह, बारह के दो हासिल एक, सॉरी चार तेई बारह, चार इकन्नम चार, चार तेई बारह के दो हासिल एक, और चार दूनी आठ एक नौ, कितना आ गया नौ सौ चौबीस। तो इनके हरों को हमें क्या करना होगा, नौ सौ चौबीस बनाना होगा। ठीक है, चलिए नौ सौ चौबीस हम लोग बना लेंगे। तो पहले हम संख्या इनको लिख लेते हैं। तो चार बटे ग्यारह, थोड़ा दूर दूर लिखेंगे, माइनस का एक बटे तीन और माइनस का पाँच बटे सात माइनस का तीन बटे चार। अब हमें बनाना है नीचे वाली संख्याओं को नौ सौ चौबीस। इसके लिए हमें कितने से गुणा करना होगा, ग्यारह को छोड़ के बाकी सभी संख्याओं को आपस में गुणा करके देखेंगे। ठीक है, सात त्रिक इक्कीस, सात त्रिक इक्कीस गुणे चार, इक्कीस चौक चौरासी, कितने से गुणा करना होगा, चौरासी से। चौरासी से हम ऊपर भी गुणा करेंगे, चौरासी से हम नीचे भी गुणा करेंगे। अब तीन, नीचे केवल तीन है तो केवल तीन को आप छोड़िए, बाकी सारी संख्याओं को आपस में गुणा कर दीजिए। तो इस तीन को केवल छोड़ना है, तो ग्यारह सते सतहत्तर, सतहत्तर गुणे चार, चार सते अट्ठाईस के आठ हासिल दो, चार अट्ठाईस दो तीस, यानी तीन सौ आठ से गुणा करना होगा। तीन सौ आठ से ऊपर भी गुणा और तीन सौ आठ से भी नीचे गुणा। ठीक है, उसके बाद आप सात छोड़ दीजिए, केवल सात छोड़ना है। ठीक है, यहाँ पर सात को छोड़िए, बाकी ग्यारह तीन तैंतीस, कितना तैंतीस और गुणे चार, तो चार तीन बारह के दो हासिल एक, चार तीन बारह एक तेरह। ठीक है, चार तीन बारह एक तेरह, चार तीन बारह के बारह एक तेरह, ठीक, ठीक है। तो एक सौ बत्तीस से मैं करना है गुणा, तो एक सौ बत्तीस से ऊपर भी एक सौ बत्तीस से नीचे भी गुणा करेंगे। उसके बाद आ जाता है आपका चार, केवल चार आपको छोड़ना है। ठीक है, चार आप छोड़ दीजिए तो आपका केवल बचता है दो सौ इकतीस। तो दो सौ इकतीस से हमें ऊपर गुणा करना होगा और दो सौ इकतीस से भी नीचे गुणा करना होगा। अब इसे हम मेट देते हैं। ठीक है, तो अब इसका आपस में कराएंगे गुणा, तो चार चौक सोलह के छः हासिल एक, चार अठे बत्तीस, एक तैंतीस, तो तीन सौ छत्तीस और इसका आपस में गुणा करेंगे तो इसका जो एलसीएम नौ सौ चौबीस आ रहा था ना, नौ सौ चौबीस, नौ सौ चौबीस। तो एक बार देखना चाहें दोबारा देख सकते हैं, ग्यारह चौक चवालीस, चवालीस के चार हासिल चार, ग्यारह अट्ठासी, अट्ठासी चार, बानवे, बानवे के दो, बानवे तो हासिल आ जाएगा नौ, ठीक है, हाँ बानवे, सॉरी सही है। तो अब आगे गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ आठ माइनस का बटे में नौ सौ चौबीस, इसका गुणा करेंगे पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह, सोलह के छः हासिल एक, पाँच का नौ पाँच एक छः माइनस का, और ये हो जाएगा नौ सौ चौबीस, और ये हो जाएगा तीन एक नौ तीन, तीन त्रिक नौ, तीन दूनी छः माइनस का अब बटे में हो जाएगा नौ सौ चौबीस। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कौन बड़ा है कौन छोटा है, तो अवरोही क्रम में अब यहाँ से हम लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पर सभी के सभी माइनस में है और हमें सबसे बड़ी संख्या ढूंढनी है। तो सबसे बड़ी संख्या ढूंढने के लिए जो संख्या सबसे छोटी होगी वही सबसे बड़ी होगी। तो सबसे छोटी संख्या आपको कौन सी दिख रही है? दिख रही तीन सौ आठ। तो माइनस का तीन सौ आठ बटे नौ सौ चौबीस। इसके बाद इससे बड़ी कौन सी है? इसके बाद है माइनस का तीन सौ छत्तीस बटे नौ सौ चौबीस। उसके बाद है माइनस का पाँच सौ साठ बटे नौ सौ चौबीस और माइनस का छः सौ तिरानवे बटे नौ सौ चौबीस। बहुत से बच्चे कह रहे होंगे कि आप सबसे छोटी संख्या क्यों ले रहे हैं, ये सबसे छोटी नहीं सबसे बड़ी है बच्चों, ठीक है, क्योंकि जो भी संख्या माइनस में जितनी ज़्यादा बड़ी होंगी उतनी ही छोटी होंगी और जितनी छोटी होंगी उतनी ही बड़ी होंगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम लिखेंगे इनके अनुसार यहाँ संख्या उठानी है। तो ये दूसरे नंबर पर वाली, दूसरे नंबर पर वाली है माइनस का एक बटे तीन। उसके बाद ये है पहले नंबर की यानी माइनस का चार बटे ग्यारह, और ये है आपके तीसरे नंबर पर वाली माइनस का पाँच बटे सात, और ये आपकी कौन सी है, हाँ ये आपकी चौथे नंबर की है माइनस का तीन बटे चार। तो ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। और प्यारे बच्चों, जिस तरह हमने का और खा किया वैसे ही आपको गा और घ नंबर ये दोनों क्वेश्चन आपको होमवर्क में दिए जाते हैं, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन आपको किसमें रहेंगे, होमवर्क में रहेंगे, ठीक है। तो आप इन क्वेश्चनों को अपने आप लगाने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर टाइप कीजिएगा और हमारी वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद बच्चों। जय हिंद।